Hello students, welcome to my channel. आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको BSc का जो थर्ड सेमेस्टर का केमिस्ट्री का सिलेबस है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। केमिस्ट्री आपका जो बायोलॉजी एंड मैथमेटिक्स दोनों में कॉमन सब्जेक्ट है, तो इसका सिलेबस भी आपका कॉमन ही रहेगा। जैसा कि आपको पेपर पैटर्न तो पता होगा, आप अपने first semester and second semester में पेपर दे के आए हैं, तो उसके बारे में हम डिस्कस नहीं करेंगे। वही सेवेंटी मार्क्स का आपका सेमेस्टर पैटर्न रहेगा और थर्टी मार्क्स का आपका इंटरनल असेसमेंट रहेगा। पेपर में वही दो सेक्शन आएंगे, section A and B, twenty marks का एंड फिफ्टी मार्क्स का, यानी टोटल आपका सेवेंटी मार्क्स का पेपर। डायरेक्ट हम सिलेबस पर आते हैं। इसमें वही आपके पांच यूनिट हैं। फर्स्ट यूनिट है आपकी chemistry of S block element. इसमें आपका complete S block element cover हो जाता है इस यूनिट के अंदर। ये आपका इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का चैप्टर है। सेकेंड यूनिट है एल्कीन्स, डाइन्स एंड एल्काइंस। ये तीन ग्रुप सेकेंड यूनिट के अंदर है। ये आपका ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का चैप्टर है। इनके अंदर आपकी काफ़ी सारी रिएक्शंस हैं, तो जो भी रिएक्शन आपके सिलेबस में दी हुई है उन सभी के Notes के बारे में भी मैं आपको बता दूंगी कि आपको सिलेबस के साथ साथ Notes भी कैसे लेने हैं। पहले मैं आपको सिलेबस पूरा समझा देती हूँ, then उसके बाद हम Notes के बारे में डिस्कस करेंगे। थर्ड यूनिट है इसमें arenes and aromaticity, alkyl halide और एरिल हैलाइड। तो ये भी आपका ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का चैप्टर है। इसके तीनों ग्रुप आपकी ये सिंगल यूनिट के अंदर कवर किए गए हैं। काफ़ी बड़ी यूनिट है ये। फिर नेक्स्ट है आपकी यूनिट फोर केमिकल थर्मोडायनेमिक्स। अब जब आपका पहले एनुअल पैटर्न हुआ करता था तो उसमें जो आपका थर्मोडायनेमिक्स वाला चैप्टर है वो दो यूनिट्स में डिवाइडेड था, thermodynamic first and thermodynamic second. लेकिन यहाँ पर दोनों को कंबाइन करके सेमेस्टर पैटर्न के अंदर एक ही यूनिट बना दी है, जो कि है आपकी केमिकल थर्मोडायनेमिक्स। तो इसके भी आपके कंप्लीट Notes मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगी, ठीक है। फिर फिफ्थ यूनिट है आपकी सोल्यूशन एंड कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज़। तो इस तरीके से ये हो गई आपकी पांचों यूनिट आपके थर्ड सेमेस्टर के सिलेबस के अकॉर्डिंग। Now अब हम Notes की बात करें तो इन पांचों यूनिट के Notes का जो कंप्लीट एक सिंगल PDF के अंदर आपके पांचों यूनिट कवर हो जाए इस सिलेबस के अकॉर्डिंग, तो उनके दो लिंक्स मैंने description box में डाले हैं। पहला होगा Hindi Medium का, दूसरा होगा English Medium का। उसमें ये आपकी जो पांचों यूनिट हैं जो कि मैंने आपको बताई, उनका पूरा एक BSc के सिलेबस पर बेस्ड कंप्लीट Notes का PDF आपको मिल जाएगा। उस लिंक से Notes लेने के बाद वो PDF आपकी email id पर आ जाएगा। तो email id से फिर आप PDF डाउनलोड करके उसका प्रिंट आउट निकाल कर पढ़ सकते हैं। ये जो मैं आपको Notes प्रोवाइड करा रही हूँ इन पांचों यूनिट का कंप्लीट PDF, इन Notes के पढ़ने के बाद आपको कुछ भी एक्स्ट्रा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। ये Notes आपको टॉप करा सकते हैं यदि आप इन्हें पूरा अच्छे से पढ़ते हैं। आपको जितना भी पढ़ना है अपने परसेंटेज के अकॉर्डिंग, जैसे तीन यूनिट यदि आपको करनी है, सत्तर परसेंटेज तक बनाना है, तो उस हिसाब से आप तीन यूनिट पढ़ लीजिएगा, जो भी आपको ईजी लगे। Notes आपको पूरे मिल जाएंगे कंप्लीट PDF का, ठीक है। बाकी जैसे जिन्हें यूनिट वाइज Notes चाहिए, जैसे यूनिट फर्स्ट, यूनिट सेकंड, इस तरीके से यदि आपको यूनिट वाइज Notes चाहिए, जिन्हें पूरे Notes नहीं चाहिए पांचों यूनिट के, तो वो स्टूडेंट्स क्या करेंगे कि Playlist ओपन करेंगे। Playlist में आपको Chapter wise जो Notes के वीडियोस हैं वो मिल जाएंगे। उन वीडियोस के अंदर मैंने पूरे पूरे Notes दिखाए हुए हैं, तो उन Notes की वीडियोस को आप देखकर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं वहाँ से, या फिर डायरेक्ट भी आप एक एक यूनिट वाइज भी PDF डाउनलोड कर सकते हैं। उन वीडियो के description box में आपको Notes के pdf links मिल जाएंगे, ठीक है। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप पूरे सेमेस्टर का एक बार में Notes लेना चाहते हैं या फिर आप अलग-अलग Chapter wise कुछ भी एक दो तीन यूनिट का इस तरीके से Notes लेना चाहते हैं, तो वैसे भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। Thank you for watching this video.